बाजपा किसानों की समस्याओं को लेकर आगे आई है बाजपा के कार्यकरता किसानों की समस्याओं को लेकर सडकों पर उतर गए और जोरदार प्रदर्शन किया इस जोरान जमकर नारे बाजी भी की गई बाजपायों ने कहा कि सरकार किसानों की समस्याओं की और ध्यान नहीं दे रही है अन्यदाता सरकार की नीतियों से दुखी हो चुका है आपको बता दे कि बाजपा कार्यकरताओं द्वारा धान खरीद के मुद्दे और किसानों की समस्याओं को लेकर एक दिवस्य धरना प्रदशन किया गया इस प्रदशन में पूर्वमुख्य मंत्री एवं भार्तिय जन्ता पार्टी के राश्त्रे उपाध्यक्ष डॉक्र रमन सिंग भी शामिल हुए प्रदेश भारतिय जंता पार्टी के आवान पर प्रदेश सरकार पर धान खरीदी में अवेवस्था बारदाना की कमीवा किसानों के साथ वादा खिलाफी को लेकर राजनान गाउं शहर के इमाम चेक में भाजपा द्वारा एक दिवस्य विधान सबा स्तरिय धरना प्रदर्शन किया गया इस धरना प्रदर्शन में प्रदेश के पूर्व मुख्य मंत्री एवं भारती जंता पार्टी के राष्ट्र उपाध्यक्ष डॉक्टर रमन सिंग भी शामिल हुए और प्रदेश की भूपेश बगेल सरकार को अपने भाशन के दोरान गेरा इस औरान डॉक्टर रमन सिंग ने कहा कि आज प्रदेश व्यापी 90 विधान सभा में किसानों की समस्या और मांग को लेकर प्रदर्शन का आयोजन किया गया है पूर्व मुख्य मंत्रिय वंभारतिय जनता पार्टी के उपाध्यक्ष डॉक्टर रमन सिंग ने प्रदेश की सरकार पर आरोप लगाते वे कहा कि बीते 15 वर्षों में बोरे की समस्या कभी नहीं हुई वही धान का भुक्तान भी कभी नहीं रुका उन्होंने का कि जान बूज कर प्रदेश की कॉंग्रेस सरकार समस्या उत्पन्न कर रही है वही डॉक्टर रमन सिंग ने पूरे प्रदेश में कानून विवस्था चर्मराने की बात भी कही है आपको बता दे कि इस दोरान 9,000 करोड रुपे का हिसाब दो भुपेश सरकार जवाब दो का बैनर लगा कर अपने प्रदर्शन के माध्यम से भारती जनता पार्टी के विविन वक्ताओं ने कॉंग्रेस सरकार से जवाब मांगा वही अपने प्रदर्शन के दोरान भारती जनता पार्टी ने धान खरीद की तारीक बढ़ाने, 25 रुपे का भुक्तान एक मुश्ट करने, किसानों का बारदाना 30 रुपे की दर से खरीदने, 15 धारी किसानों से धान खरीद सुरिश्चित करने, सोसाइटी से तुरंत धान विवस्था करने और किसानों से प्लास्टिक वजूट के बारदान में धान खरीद करने की मांग की है, प्रदेश्व्यापी विधान सभास्तरिय धरना प्रदर्शन के दोरान बड़ी संख्या में भारती जनता पार्टी के पदाधिकारी वकारे करता उपस्तित रहे, अबड़ार यूटल